Truecaller Truecaller एक ऐसे बीमारी का नाम है जिसके बारे में अगर कोई अच्छी चीजें बता देता तो हमको डाउनलोड करके यूज करने का मन करता, और यही कोई अगर इसके बारे में सच्चाई बताता तो लगता है कब हम अपने मोबाइल से इसको उठा के फेंके। तो आखिरकार आज इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि Truecaller क्या आपको यूज करना चाहिए, ये किस तरीके से काम करता है या फिर क्या सर्विस प्रोवाइड करता है, या फिर अगर आपने Truecaller नहीं बनाया तो किस तरीके से बनाते हैं account, या फिर अगर आप ये सारी सच्चाई जानने के बाद जो कि मैं इस वीडियो में बताऊंगा और अगर आप यूज कर रहे होंगे तो आप किस तरीके से डिलीट कर सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये सारे चीजें नहीं करना है या फिर फिर भी आपको Truecaller के फीचर्स यूज करने हैं तो वो किस तरीके से यूज करते हो वो भी बताऊंगा। मतलब ओवरऑल account बनाने से डिलीट करने तक या फिर टिप्स एंड ट्रिक्स या फिर बहुत सारे ज्ञान आपको Truecaller से रिलेटेड इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। इसलिए वीडियो को आप पूरा अंत तक देखिएगा और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिरकार Truecaller app है क्या, जिनको नहीं पता है। तो देखिए Truecaller एक डायलर ऐप है, मतलब इसमें आप फोन कॉल लगा सकते हो। इसमें बहुत अच्छे तरीके से सारी चीजें कस्टमाइज रहती है, मतलब आपकी मैसेज, कॉल या फिर इंपॉर्टेंट कॉल या मैसेज या इंपॉर्टेंट मतलब बिजनेस वाले अलग सेक्शन या मेन है स्पैमर जो आते हैं कॉल कंपनी वंपनी के उसको अलग करता है, जो लोन वाले ऐप होते हैं स्पैमर उनको अलग करता है। लेकिन जो मेन फीचर्स है इसमें जिसके लिए सारे दुनिया फिदा है या फिर Truecaller यूज कर रहे हैं, उसमें यह है कि आपके फोन पर अगर आप Truecaller यूज कर रहे तो कोई भी अनजान आदमी कॉल करता है जिसका नंबर आपके मोबाइल में सेव नहीं है तो आपको वो नाम बता देता है कि किसने फोन किया, जो कि लगभग 90 से 99% तक सही हो सकता है। और ये भी आपको बता देगा अगर कोई लोन ऐप है या कोई बिजनेस वाले जो कि बार बार कॉल करते हैं तो ये आपको बता देगा कि ये स्पैमर है जो कि बार बार आपको तंग करता है। तो ये जो सारी चीजें का एक कॉम्बिनेशन है ना, ये लोगों को मतलब मजबूर कर देता है इसको डाउनलोड करने का। मेन कर ये जो कि नाम बता देता है दूसरे लोगों का जो कि आपके नंबर में सेव नहीं है। तो बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स हैं और भी बहुत सारे छोटे छोटे फीचर्स, लेकिन ये जो सारे फीचर्स हैं जिनके वजह से लोग Truecaller यूज करते हैं। यहाँ पर तो नंबर पता चल ही जाएगा जब लोग कोई कॉल करेंगे आपको। लेकिन अगर आपके घर में बहुत सारे डायरी में नंबर पड़े होते हैं बिना नाम के, आपको नहीं पता, या फिर आपको कोई नंबर मिला आपको अब पता करना है कि अब वो किसका नंबर है, तो आप पर्टिकुलर Truecaller app में उनको सर्च करके देख सकते हो कि ये नंबर किनका है, और जो भी कि लगभग 90 से 99% तक सही होगा, मतलब समझ लो कि वो सही नाम बताएगा। अब आप लोग कहोगे क्या ये ऐसे तो नहीं कुछ कर देता होगा, आखिरकार ये काम कैसे करता है, मतलब किस तरीके से ये नंबर मेरा बता देता। तो ये यूज करते हैं क्राउड resourcing का। क्राउड resourcing क्या होता है, जैसे कि जो लोग Truecaller यूज करते हैं, मतलब जो लोग डाउनलोड किए account बनाए, तो वहां पर बहुत खतरनाक वाले परमिशन लिए जाते हैं कि हम आपके कॉन्टेक्ट का परमिशन ले रहे हैं, आपके मैसेज रीड करने का परमिशन ले रहे हैं, आईपी एड्रेस ले रहे हैं, लोकेशन ले रहे हैं, मतलब इतने दुनिया भर की परमिशन लेते हैं। इनके अगर वेबसाइट पे जाओगे तो पता चलेगा, और इतने सुनहरे अक्षरों में लिख देते हैं जिससे कि आपको लगेगा नहीं यार इनको यूज करने के लिए ये सारे परमिशन चाहिए, तो आप अलाउ कर देते हो। अलाउ करना ही पड़ेगा कुछ कुछ परमिशन, नहीं तो ये ऐप चलेंगे नहीं। तो उसमें एक परमिशन होता है कि आपके कॉन्टैक्ट का सारा डिटेल ले जाए। तो जो लोग आप Truecaller यूज कर रहे हैं अब वो तो सारा अपने कॉन्टैक्ट का परमिशन दे दिए, मतलब कि आप जितने सारे मोबाइल में कॉन्टैक्ट सेव कर रखे हो, अगर आपने Truecaller डाउनलोड किया तो आपका सारा नंबर उठकर Truecaller के सर्वर पर चला गया। अब Truecaller के सर्वर पर लगभग सारे लोगों का नंबर है, चाहे वो मोदी जी का नंबर हो या फिर विराट कोहली का, मतलब उनके दोस्त तो कोई Truecaller यूज कर रहा होगा और वो सेव कर रखे होंगे विराट कोहली जी का या फिर मोदी जी का, तो उनके मोबाइल से चला गया उनके सर्वर पे। तो मतलब लगभग 90 से 99% तक लोगों का नंबर Truecaller के सर्वर पर सेव है। चाहे आप फीचर फोन यूज करते हो, आपको कोई मतलब ही नहीं इंटरनेट से, कभी मतलब सपने भी नहीं देखे इंटरनेट का, लेकिन आपका कोई दोस्त आपका नंबर मतलब 40-50 लोग तो यूज कर ही रहे होंगे सेव करके, तो उसमें से कोई ना कोई तो चांस है ही कि Truecaller यूज कर रहा हो, क्योंकि आजकल Truecaller आम बात है, मतलब आधे से ज्यादा लोग Truecaller यूज करते हैं। तो उनके मोबाइल नंबर से चला गया, मतलब उनके जो कॉन्टैक्ट लिस्ट से उठ गया और Truecaller के सर्वर पे चला गया। मान कर चलिए हमारा ही नंबर है, अब हमारे नंबर 100 लोग सेव करके रखे हैं, किसी लोग सेव कर रखे हैं रजनीश कुमार, किसी ने रजनीश यूट्यूबर, रजनीश मतलब कुछ भी, रजनीश भैया, रजनीश चाचा, रजनीश मामा, रजनीश ताऊ, मतलब इस तरीके से मतलब सपोज कर लेते हैं, ऐसे सेव कर रखे हैं। और उन सारे लोगों के मोबाइल से उठ गया नंबर, मतलब चला गया Truecaller के सर्वर पर। अब Truecaller वाला कंफ्यूज होता है कि अरे एक ही ना, एक ही नंबर से बहुत सारे लोगों के नंबर है, तो वो इस पर्टिकुलर एक कॉमन चीजें समझ लेता है कि हाँ रजनीश है, ताऊ छोड़ो ये सब तो होता रहता है, सब लोग बनते हैं आखिरकार। तो हाँ रजनीश, मतलब इसका नाम रजनीश है, रजनीश कुमार, वो आपका नाम सर्वर पर सेव कर देता है आपके पर्टिकुलर नंबर से। तो अब ये सारे जो आपने नंबर दिए और वो अपना सर्व किया, ये एक पूरा उनके पास डाटा आ गया। अब जो भी Truecaller यूज करता है तो उसके पास कोई भी फोन करता है तो वो अपने सर्वर से मैच कराता है कि ये जो फोन कर रहा है देखते हैं हमारे सर्वर पे है कि नहीं, जो कि लगभग होगा ही, तो वो बता देता है कि ये जो आपको फोन कर रहा है तो ये कौन है। तो मतलब क्या हुआ कि हमारे ही डाटा को यूज कर रहा है, लेकिन हम अब Truecaller यूज करते हैं तो हमको वो सर्विस प्रोवाइड करता है। मतलब जो अगर आप Truecaller डाउनलोड करते हो तो आप अपना डाटा दो और सर्विस लो। मतलब कि अगर आप Truecaller मतलब डाउनलोड कर लियो तो आपको तो सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे जो कि इसके ऐप में, और ये भी सब पता कर पाओगे कि किस कौन कौन कॉल कर रहा है, उसका नाम क्या है, पर्टिकुलर सर्च करके देख सकते हो कि ये नंबर पर्टिकुलर किसका है। और अगर आपने डाउनलोड नहीं कर रखा फिर भी आपका मोबाइल नंबर सर्वर पर सेव है, मतलब अगर आप, आप ऐप डाउनलोड किए तो आप सारे फीचर्स के साथ साथ ये सारी चीजें यूज कर सकते हो, आपका सर्वर पे भी नंबर सेव है। लेकिन अगर आपने कुछ भी नहीं किया फिर भी सर्वर पर सेव है, लेकिन इसको किस तरीके से रिमूव करते हैं सर्वर पे कोई ना जान सके हमारे नंबर के बारे में, वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखते रहिए। इसके वर्क करने में एक चीज और आती है कि ये स्पैमर का पता कैसे कर लेता है कि जब हमें कॉल आता, जैसे हम Truecaller यूज कर रहे हैं लेकिन कोई स्पैमर कॉल करता तो हमें बता देता है कि ये स्पैमर है, वो तो ठीक है वो बता दिया कि ये इसका नंबर है वो इसका नंबर, क्योंकि उसके कॉन्टेक्ट लिस्ट है। स्पैमर का नाम इस तरीके से बताता है जैसे कि आप बहुत सारे कॉल करते हैं कंपनी वाले सभी लोगों को, तो वो तंग आ जाते हैं, तो वो स्पैम, स्पैम में डाल जाते हैं। आप देखते होंगे जब कॉल खत्म हो जाती है कंपनी की तो वहां पर डालने का आता ऑप्शन कि स्पैम में डाल सकते हो, इसमें इसमें इस तरीके से, तो वो उनको बहुत सारे लोग कंपनी को स्पैम में डाल देते हैं, तो Truecaller को ही पता लग जाता है कि ये स्पैम कॉल है, मतलब बहुत सारे लोगों ने इसको स्पैम डाल दिया, तो उसको एक पर्टिकुलर स्पैम वाले लिस्ट में डाल दिया जाता है। जब भी उस कॉल से उस नंबर पे जाता है जो उसने Truecaller यूज कर रहा है तो उसको बता दिया जाता है भाई ये स्पैमर है, जिसको बहुत सारे लोगों ने स्पैम कर रखा है, इसलिए आप सतर्क हो जाएं। तो इस तरीके के काम करता है स्पैम वाले। अब आपके दिमाग में उठ रहा होगा कि ठीक है ये तो हमारी डाटा लेते हैं, हमें सर्विस प्रोवाइड करते हैं, इसमें दिक्कत कहीं नहीं है, ठीक है, हमसे लो उनको दो, उनसे लो हमको दो, मतलब डाटा का एक्सचेंज में मतलब क्राउड resourcing या फिर इसी से ये जो कमाते हैं इसको बोल सकते हो क्राउड फंडिंग। तो आखिरकार ये पैसे कैसे कमाते हैं? देखिए सबसे पहला इनका तरीका तो अपने मोबाइल ऐप जो होते हैं इनके, उनको सेल करके। अब इनको सेल करते हैं मतलब परचेस कर पाओगे इनके ऐप को, तो उसमें क्या क्या फीचर देखने को मिलेगा। पहले कि आपको मतलब जो आप कॉल करते हो किसी को तो एक स्ट्रिप बनकर आती है, अगर आप Truecaller यूज करते हो नॉर्मल सा नीला सा कलर बनकर आता होगा। या फिर अगर आप इनके प्रीमियम फीचर्स लोगे तो आपके जो स्ट्रिप बन रही थी वहां पर लोगो जो बना था आपके फोटो को, वहां पर एक अलग एक्स्ट्रा लोगो बनकर आएंगे जो कि थोड़ा प्रोफेशनल लगेगा। इनका एक और प्लान है गोल्ड प्लान, उसमें आप चले जाओगे तो आपका स्ट्रिप बिल्कुल गोल्डन हो जाएगा, बिल्कुल चमकने लगेगा। मतलब आप किसी Truecaller वाले को मतलब फोन करोगे तो आपका स्ट्रिप बनकर आएगा बिल्कुल गोल्ड तरीके से, मतलब आपका एक प्रोफेशनल स्ट्रिप बन जाएगा Truecaller का। और भी इनके ऐप में अगर आप परचेस करते हो तो ऐड भी नहीं देखने को मिलेगा, या फिर आप ये भी पता कर सकते हो कि हमारा प्रोफाइल कितने लोगों ने सर्च करके देखा है, मतलब और भी बहुत सारी चीजें जो कि आप इनके ऐप को परचेस कर लोगे तभी वो आपको शो करके दिखाएंगे। तो ये तो इनका एक तरीका हो गया पैसे कमाने का। दूसरा तरीका, इनके ऐप में ही आपको लोन लेने के मतलब ऑप्शन मिलते हैं। आप पता नहीं कितने लोग इससे लोन लेते हैं, और ऐप से तो लोन लेना भी नहीं चाहिए, चाहे ये हो चाहे कोई भी, ऐप से तो लोन लेना ही नहीं चाहिए, लेकिन ये लोन भी देते हैं, इससे भी वो कमीशन कमाते होंगे। पैसे कमाने के और इनके पास तरीके हैं, जैसे इनके पास तो सारे लोगों का नंबर है, मोदी जी का, विराट कोहली का, मतलब युवराज का, मतलब सारे लोगों का। तो मतलब अब पर्टिकुलर कोई चाहता है कि हमें उनका नंबर, मतलब ये तो कहते नहीं कि हम नंबर शेयर करते हैं, लेकिन अगर कोई चाहे कि हम उनका नंबर ले तो ये बहुत सारे मोटे रकम लेकर उनको नंबर भी प्रोवाइड कर सकता है। लेकिन मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि ये करते भी होंगे, लेकिन कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि इनके पास मेरा डिटेल है, सारा मोबाइल नंबर, पूरा हर चीज इनके पास सर्वर पर सेव है। या फिर बहुत सारे कंपनी आते हैं, मान चलो ये कानपुर है, कानपुर में एक कंपनी आई, वो उसको ऐड चलवाना है कानपुर में, या कुछ भी मार्केटिंग करनी है, बिजनेस करना है, तो वो Truecaller से मतलब कंटेक्ट करेंगे, कहेंगे भैया बताओ कि कानपुर में किस तरीके के लोग रहते हैं, किस तरीके से सोचने वाले लोग हैं, मतलब उनको तो पता ही है Truecaller को सब चीज की ट्रू कानपुर में कैसे लोग हैं, कितने तरह के लोग हैं, कौन कितना कमाता है, या फिर सारी चीजें। तो वो पर्टिकुलर कंपनी जो आई है वो पैसे देगी Truecaller को और Truecaller उनको डाटा देगा, जो कि हमारा डाटा सेव करके रखा हुआ। तो इससे कंपनी जो आई है वो अच्छे तरीके से काम कर पाएगी। तो इस तरीके से भी हमारे डाटा का सेल करके वो पैसे कमाती है। या फिर एक और भी तरीके हो जाते हैं, जैसे कि हमने बताया ना कि बहुत सारे लोग कंपनी को या लोन वाले ऐप को बार बार स्पैम करके स्पैम करके स्पैम फोल्डर में डाल देते हैं, फिर वो जब भी कॉल करेंगे तो स्पैम लिस्ट में आते हैं Truecaller के, जब फोन में आता है कॉल तो, तो बहुत सारे कंपनी आकर Truecaller से कहते हैं भाई मेरा स्पैम में जो डाल दियो ना नंबर उसको हटा दो, तो उसके पैसे लेते हैं, तो फिर वो कॉल करेंगे तो आपको बिल्कुल फ्रेश नंबर आएगा, मतलब फिर स्पैम नहीं आएगा, तो उसके भी पैसे Truecaller लेता है। इसी तरीके के बहुत सारे छोटी छोटी चीजें होती है जिससे कि ये पैसे कमाते हैं। कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो कि मैं नहीं जानता, वो बिल्कुल इंटरनली हो। तो मतलब इनके इतने पैसे कमाने के सोर्स हैं या फिर इतने पैसे कमाते हैं कि आप अगर सुन लोगे तो मतलब पैसे का सपने देखना छोड़ दोगे। लेकिन अब इतने सारे डाटा का ब्रिज देखने के बाद या इतने सारे चीजें सुनने के बाद आपको लगता होगा क्या हमें यूज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। देखिए, अगर आपको बिल्कुल प्राइवेसी से रिलेटेड बिल्कुल सीरियस रहते हो, जो कि होना भी चाहिए, मतलब बिल्कुल डर लगता है, अगर आपका थोड़ा सा भी प्राइवेसी कहीं चला जाता तो आपका दिमाग दर्द करने लगता है, सर दर्द करने लगता है, दिमाग दर्द, तो मतलब आपको फिर ये नहीं यूज करना चाहिए, क्योंकि आप बैंकिंग यूज करते होगे और भी बहुत सारी चीजें यूज करते होगे तो आपको बस इतना ही तो पता चलता है कि कौन कॉल कर रहा इतना। तो अगर इसको आप इग्नोर कर सकते हो तो आप बिल्कुल इस ऐप को नहीं यूज करिएगा। और जो आपका नंबर सेव हो रखा सर्वर पर वो भी मैं बताऊंगा हटाने के लिए, तो वो भी आप हटा लीजिएगा। लेकिन अगर आप यूज करना चाहते हो तो इसमें बहुत सारे फीचर जैसे कि कस्टमाइजेबल पूरा मिल जाता है, आप नंबर पता कर सकते हो, जो कि कॉल आते हैं उसका नाम बता देगा, या फिर आप पर्टिकुलर नंबर सर्च करके पता कर सकते हो कि किसका नंबर है। तो ये सारी चीजें आप यूज कर सकते हो। लेकिन यूज करने के बाद ये तो है, क्योंकि आजकल के सारे ऐप अगर आप इंटरनेट पर आ गए तो आप तो भूल ही जाओ प्राइवेसी की, क्योंकि दुनिया भर के ऐप डाउनलोड करते हो, परमिशन अलाउ, परमिशन अलाउ, तुम भी लोगे लो हमारी लोकेशन, अरे ले यार, क्यों हम क्या खाते हैं सुबह, लो हम दो बार, हम खाते नहीं दोपहर, मतलब इतने सारे ऐप डाउनलोड करते हो, मतलब सारे लोग ले जाते हैं आपके मतलब परमिशन। तो बस ये देखना है कि जो परमिशन हमारी जा रही है वो सेफ है कि नहीं, मतलब जो जिनको हम अपना पूरा दे रहे हैं कि हम सुबह क्या खाते हैं शाम को क्या खाते हैं, वो बचा के रख पाते हैं कि नहीं। जैसे गूगल को आप देख लो तो ये टॉप नॉच की सिक्योरिटी देते हैं, तो इस पे सारे लोग रिलाई कर पाते हैं, जिससे हम इनका जीमेल, ड्राइव, सारे चीजें परमिशन दे के यूज करते हैं। लेकिन फेसबुक की बात, उनकी तो बात नहीं करो, तो Truecaller ये भी थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे अपने आप को सुधार रहा है, बहुत अच्छे तरीके से सुधार रहा है, जिससे कि हाँ ये यूजेज लाइक हो रहा है, मतलब इतना भी अब आपको सोचने की जरूरत नहीं है कि आप इसको ना यूज करें। लेकिन हाँ आजकल सारे लोग यूज कर रहे हैं, तो पर्टिकुलर ये अपने मेंशन करते हैं वेबसाइट पे भी कि हम आपके सारे मतलब जो डिटेल होते हैं वो पर्सनल वाले जो हम आपको शेयर नहीं करते हैं, मतलब मोटे मोटे तौर पर शेयर कर सकते हैं, जैसे कि किस तरीके के लोग रहते हैं, कैसे विचार वाले, मतलब इस तरीके, मतलब समझ रहे हो ना, मतलब कुछ ऐसा बताते हैं वो अपने वेबसाइट पे, और अंदर क्या चलता है वो हमें भी नहीं पता। तो अगर इतना आपने सुनने के बाद अगर आपका मन है कि हाँ हमें तो यूज करना चाहिए, इससे क्या जाता है, मतलब आप मोटिवेट हो गए हाँ हमें यूज करना चाहिए, तो अकाउंट अगर आप पहली बार बना रहे हो तो आपसे मोबाइल नंबर लिया जाएगा, ओटीपी से वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद कुछ परमिशन, जैसा कि मैंने बताया खतरनाक वाले परमिशन जो कि लगभग सारे ऐप लेते हैं, लेकिन हाँ ये थोड़ा कुछ ज़्यादा ही लेता है, तो आपको सारे परमिशन देने पड़ेंगे। उसके बाद कुछ और स्टेप करने पड़ेंगे, जैसे कि ओवर मतलब ड्रा ऐप करना पड़ेगा, या फिर और भी परमिशन बहुत सारे देने पड़ेंगे। उसके बाद सारी चीज़ें करने के बाद आपका मोबाइल में Truecaller अच्छे से वर्क करने लगेगा, और इसको आप डिफॉल्ट कॉलर यूज कर लोगे या परमिशन मांगेगा, तो वो सारे करने के बाद आपका मोबाइल बिल्कुल रेडी हो जाएगा Truecaller यूज करने के बाद। अब इसके बाद आप कॉल करें तो पता लग जाएगा कि ये किनका नाम है, किसी का कॉल आया, नंबर नहीं पता लेकिन नाम बता देगा, या फिर किसी का नंबर सर्च कर सकते हो, मतलब आप सारी चीजें आप यूज कर सकते हो और सारा चीजें कस्टमाइज होकर Truecaller app में रहेंगे। जैसे बिजनेस वाले मैसेज, कॉल, स्पैमर वाले अलग से, ये सारी चीजें और भी बहुत सारे फीचर्स जो मिलते हैं वो आपको दे दिए जाएंगे, आप बिल्कुल बेझिझक यूज कर सकते हो। लेकिन आपको बिल्कुल account बनाना ही नहीं। मैंने ये जो स्टेप बता दिया बेकार आपको बता दिया, मतलब आपको account तो बनाना नहीं, अगर बना लिया तो हमें डिलीट करना है। कैसे डिलीट करो बताओ? तो देखिए इसके दो स्टेप है। अगर आपने Truecaller app में लॉगिन कर रखे तो इसके दो तरीके, मतलब दो स्टेप में ये काम होगा। पहले आपको मतलब डीएक्टिवेट करना पड़ेगा अपना account को, फिर इसके सर्वर पे, सर्वर पे क्या, इसके वेबसाइट पे जाके आपको अपना अनलिस्ट करना पड़ेगा नंबर। उसके बाद कोई भी कॉल करेगा आपके नंबर का यूज करके या आपके नंबर से किसी पे कॉल करेगा, अगर वो Truecaller भी यूज कर रहा होगा तो आपका नंबर मतलब नाम नहीं शो करेगा, मतलब आपका अनलिस्ट हो जाएगा नाम। तो वो किस तरीके से करते हैं, दो स्टेप है। तो अगर आपने Truecaller में लॉगिन कर रखा है तो आप ये दोनों स्टेप करेंगे, पहले डीएक्टिवेट करेंगे account को, फिर अपना वेबसाइट पे जाके अनलिस्ट करेंगे। लेकिन आपने बस मतलब फीचर फोन है आपके पास या फिर कोई ऐसे फोन है जिसने आपने कभी Truecaller यूज किया ही नहीं, तो दूसरा स्टेप बस यूज करिएगा कि सर्वर मतलब उनके वेबसाइट पे जाके आप अनलिस्ट बस कर लीजिएगा। तो चलिए दोनों स्टेप देख लेते हैं और अपने हिसाब से आप दोनों स्टेप को कर लीजिएगा, जिससे समझ रहे हो। तो Hello guys, दोनों स्टेप आज हम आपको लाइव करके दिखाएंगे अपने account पे कि हम किस तरीके से अपने account को डीएक्टिवेट या फिर अपने सर्वर से हम अपना नंबर किस तरीके से अनलिस्ट करते हैं। तो आप स्टेप बाय स्टेप देखते रहिएगा। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है कि अगर आप Truecaller यूज करते हैं तो सबसे पहले Truecaller app को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर थ्री बटन पे टाइप करना है। थ्री बटन पे टाइप करने के बाद यहाँ पर नीचे देखिए सेटिंग का ऑप्शन है, वहाँ पर आप टाइप कर लीजिए। टाइप करने के बाद देखिए यहाँ पर नीचे आपको एक मिलेगा प्राइवेसी सेंटर का ऑप्शन, इस पर आपको टाइप करना है। इस पर जैसे ही टाइप करेंगे तो यहाँ पर नीचे देखिए यहाँ पर डीएक्टिवेट का ऑप्शन है, इस पर हम टाइप कर देते हैं। टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको एस कर देना है, तो एक बार और एस कर देते हैं, जितने बार करो हमें तो account हटाना है, बस एस कर दिए। उसके बाद ये आपका account डीएक्टिवेट हो जाएगा। अब दूसरे स्टेप की बात करते हैं कि हम अपना नंबर जो Truecaller के सर्वर है वहाँ से अनलिस्ट कैसे करें, मतलब वहाँ से हटाए कैसे। तो उसके लिए आपको ब्राउज़र में जाना, चाहे आप क्रोम यूज़ करें चाहे जो भी ब्राउज़र यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद आपको Truecaller वेबसाइट पे जाना है। सिंपल आप Truecaller सर्च करो, सबसे ऊपर Truecaller के वेबसाइट का ही लिंक आएगा, इस पर टैप कर देना। टैप करने के बाद आप Truecaller के वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर देखिए ऊपर थ्री बटन आपको देखने को मिलेगा, इस पर टैप करना। यहाँ पर देखिए नीचे प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप कर देना है। इस पर टैप करने के बाद आपको थोड़ा सा ही नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है, you control how you are see on Truecaller. तो आप यहाँ से वो डिसीजन ले सकते हो कौन देखा, मतलब अनलिस्ट या लिस्ट करने का ऑप्शन है। तो यहाँ से अनलिस्ट हियर के ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पर ऐसा कुछ ऑप्शन आपके सामने खुल कर आएगा। तो यहाँ पर देखिए नीचे क्या लिखा हुआ है, फ़ोन नंबर डालने का। तो यहाँ पर आपको पहले अपना कंट्री कोड प्लस नाइन्टी वन डालने के बाद, अगर आप इंडिया में हो तो प्लस नाइन्टी वन डालने के बाद आगे अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ। तो देखिए जैसे कि मैंने अपना मोबाइल नंबर कंट्री कोड के साथ ऐड करके डाल दिया। अब नीचे यहाँ पर कैप्चा फिल करना, तो कैप्चा भी देखिए वेरीफाई हो गया। अब हमें नीचे देखिए ऑप्शन मिल रहा है अनलिस्ट फ़ोन नंबर, इस पर हमें टैप कर देना। तो देखिए यहाँ पर अनलिस्ट का ऑप्शन आया, इस पर टैप करना।
तो देखिए आपको एक नोटिफिकेशन भी आ गया कि आपका अकाउंट अगले 24 घंटे के अंदर मतलब अनलिस्ट कर दिया जाएगा, मतलब सर्वर से आपका नंबर हटा दिया जाएगा। इसके बाद अब कोई भी कॉल करेगा आपके फ़ोन पर, मतलब आप किसी को भी कॉल करेंगे जो कि Truecaller यूज भी कर रहा होगा तो उसको आपका नाम नहीं दिखाएगा। अब आपने अकाउंट को डिलीट कर दिया, अब हमें कोई मतलब नहीं Truecaller से। लेकिन कभी-कभी सपने आते हैं यार कि नहीं यार वो फीचर्स अच्छे थे, हमें यूज करना चाहिए। तो आखिरकार किस तरीके से यूज कर सकते हैं? ये सब तामझाम छोड़ने के बाद, ये नहीं कि फिर से हम परमिशन दें, फिर से ले जाओ सुबह क्या खाते हैं शाम को क्या खाते हैं, नहीं, हमें कुछ नहीं बताना कि हम सुबह क्या खाते हैं, हमें फिर भी यूज करना Truecaller. आप क्या कर सकते हो, जैसे कि ये तो नहीं पता कर सकते हो किसी का कॉल आया तो वो किन का है, लेकिन हाँ उस नंबर को कहीं सर्च कर सकते हो। वो कहाँ सर्च कर सकते हो? अपने ब्राउजर में। ब्राउजर में Truecaller के वेबसाइट पर। Truecaller के वेबसाइट पर कैसे, वहाँ तो बिना लॉगिन के आपको देगा नहीं करने। तो आप पर्टिकुलर एक नया जीमेल मतलब फ्रेश जीमेल आईडी बना सकते हो सिर्फ मतलब Truecaller के वेबसाइट पे लॉगिन करने के लिए। जब वहां पर लॉगिन कर लोगे वो Truecaller यूज मतलब वो जीमेल आईडी लॉगिन मत करना वहां पर जिससे आप फेसबुक चलाते हो, जीमेल चलाते हो, ये सब, फिर वहां से डाटा इकट्ठा करेगा। आपको एक फ्रेश जीमेल आईडी बनाना है जिससे कुछ भी नहीं चल रहा हो, तो वो आपको जब Truecaller के वेबसाइट पे जाओगे तो वहां पर लॉगिन मांगेगा। जब ये फीचर्स यूज करना चाहोगे नंबर सर्च करने का, तो वहां पर वो आपको जीमेल आईडी से लॉगिन करना। फिर उसके बाद जब किसी का कॉल आया आपको नहीं पता ये किसका, या फिर आपके पास कोई बहुत सारे नंबर पड़े हैं नहीं पता किसका नाम है, तो वो आप पर्टिकुलर यहाँ पर सर्च करके देख सकते हो। यही मेन फीचर है Truecaller का, आप यहाँ यूज कर सकते हो। तो देखा गाइस, मैंने आज सारा चीजें लगभग Truecaller से रिलेटेड मतलब सच्चाई या फिर जो भी सच है वो मैंने आपको बताने की कोशिश किया। तो अगर आपको video accha lage video को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि सारे लोगों को पता चल जाए कि Truecaller है कि अगर वो डिलीट करना चाहते हैं डिलीट भी कर सकते हैं या फिर वो फीचर्स यूज भी कर सकते हैं बिना account बनाए हो। तो आप शेयर इस वीडियो को जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो लेकर आता रहता हूँ। और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा लीजिएगा जिससे कि हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।